कि देखा राजू हम इंसान भी पहले बंदर थे सची आचार्य जी हाँ राजू मेरा नया यंत्र यही साबित करेगा इससे बंदर से इंसान बनेंगे इससे बंदर में जेंटलमान वनूंहा याँ जगू जगू-जगू-जगू-गू-द्धन cs मयन है जगू-गू-गू-गू-गू जगू जटलमान जग्गू बनगा जन्टल्मेन, सुट बूटाए लो, वाँ जग्गू को कोई पता नहीं, वो दीखो हाँ, जग्गू, जग्गू नहीं, जग्गू जन्टल्मेन जग्गू जन्टल्मेन, कैसे, आचार्य जी के यंत्र से, पर वो इस्तेमाल करना मना है, ओ ये, बेखार हो जाती, अगर मैं इस्तेमाल नहीं करता हूँ, लड्डू लो जग्गू, भीम और राजू कब से तुम्हें ढून रहे थे, तुम्हारे बिना लड्डू भी नहीं ख किसी के भी साथ घूमुम नहीं सकता, क्या हम तुमारे दोस्त है जग्गू, जग्गू जन्टल्मेन का दोस्त बनना आसान नहीं है, ये तुम्हें क्या हो गया है जग्व, जग्ःर गए जन्टिल्मेंट बन्हें gentleman bandar देखिया उस्ताद वो भी डूलखपुर में gentleman Bandar वा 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 सरकस वा इसके बहुत पैसे देंगे gentleman bandar छार दो छार दो मुझे मुझे छार दो वहां! बीम! छोर दो, जगजो को?! कभी नहीं, बकल्लोईने! है ठीक हो गया मैं हाँ ठीक हो गया दोस्तों तंटंटंटंट मेरी बदद करो ना मेरी पतंग बद गई जग्गू जपन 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 अभी लाया पतंग मेरा पोता जग्गू शुक्रिया जग्गू शुक्रिया घ्रीव आप कौन है आपको तो पहले कभी नहीं देखा नील सेनिकों का सरदार हूं और जग्गू का दद्दू मेरे दद्दू मैं तो आपको नहीं जानता इसलिए जानते नहीं क्यूंकि बहुत छोटी उम्र में ही तुम हम से अलग हो गए थे मैं अब तुम्हें वापस ले जाने आया हूं मैं तुम्हारे परिवार हैं अगर तुम एक नील सेनिक हो तो तुम्हें दद्दू के साथ जाके उनके बारे में जानना चाहिए पर हम भी चलेंगे तुम्हारे साथ हाँ चंगू और हम सब आरे परिवारवालों की साथ खुब मस्ती करेंगे तुम सब ने नील सेनिकों की मस्ती देखी है अब इनका कमाल देखो जुम्हारे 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 यहां कि नुछे आरे तोस्तों को बहुत आए तद्दू तुमने पहली बार मुझे डद्दू बुलाया तद्दू मुझे यकीन हो गिया कि मैं एक नील सेनी हूँ यहां बार बार आना चाहूंगा बार बार आना तुम वापस नहीं जा रहे हो जग्गू अब से तुम यहीं रहने वाले हो क्या है मुझे डूलक पर वापस जाने है वो क्या तद्दू हमारे पुराने दुश्मन गुरिला फॉज गुरिला फॉज बच्चों तुम सब की दूस्ती और ताल मेल देखके मैं बहुत खुश हूँ मेरा पोता जग्गू तुम सब के साथ रहके नील सेनिकों से भी उत्तम बनेगा जग्गू तुम अपने दोस्तों के साथ धोलक पुर लोट जाओ वहीं पर तुम खुश रहोगे जुम्बारे जुम्बा चुटकी ओ चुटकी उठ जा बेटा सुबह हो गई है स्कूल नहीं जाना क्या क्या मा वड़ी दिर और सोने दोना अरे उठ जा बेटा तुझे याद नहीं आज हम साथ में कुछ बहुत खास करने वाले हैं ऐसा क्या खास करने वाले है मा जो तुम मुझे इतनी सुबह सुबह जगा रही हो याद नहीं आज ही तुम मैं तुझे अपने खास लड़ू बनाना सिखाने वाली थी जिन लड़ू को खाकर भीम हर मुसीबत का सामना करता है पिर मा तुम हो तो मुझे लड़ू बनाना सि और वैसे भी आज मुझे चल दी स्कूल जाना है पर पर क्या अच्छा छीक है आज मैं स्कूल से आकर पक्का लड्डू बनाना सीख लूंगी अब आराम से पेड़ की च्छाओं में बैठकर लड्डू खाएंगे भई वाह तुन्टुन मौसी के लड्डूों का तो जवाब ही नहीं आज घर जाकर मैं भी मासे लड्डू बनाना सीखूंगी यह तो तुम कल भी कह रही थी सच तो यह है कि भीम की ताकत के पीछे तुन्टुन मौसी का ही हाथ है क्योंकि वो ही यह खास लड्डू बना सकती है लड्डू तो मैं भी बना सकती हूं अज चुट्टी होने पर सब मेरे घर चलेंगी मैं अपने हाथ से सब को लड्डू ब नहीं लट्डू खाऊंगा अरे धोलो भोलो ये कालिया नजर नहीं आ रहा कुछ पता है कहा है हाँ अपने बिस्तर पे पड़े है बिस्तर पर क्यों वो ठीक तो है ना ठीक नहीं है उसता कुछ टूट भूट गए है चलो चलो जरा उसे मिलकर तो आए कालिया अजर ना हम कालिया उस्ताद के लिए एक अच्छा सा तौफा लेकर आए जिससे कालिया उस्ताद खुश हो जाए और जल्दी अच्छे हो जाए जलो चलो जल्दी से तौफाल आते हैं चलो कुछ और हमारे प्यारे उस्ताद जल्दी अच्छे हो जाओ यह उस्ताद को जरूर हसाएगा अरे भूलो देख इतना बड़ा तर्बूज अफे के साथ साथ यह भी कालिया उस्ताद के लिए ले चलते हैं हाँ कुछ वो खाएंगे कुछ हमें भी मिल जाएगा मैं तुम्हें ये तर्बूज नहीं बेचूंगा और हम खरीदना चाहते हैं भागो यहां से वर्ना ठीक है ठीक है हम उस्ताद को कह देंगे कि तुमने तर्बूज नहीं दिया क्या क्या कहा उस्ताद हां उस्ताद तो पहले क्यों नहीं कहा ले जाओ उस्ताद के लिए ले जाओ जाओ कितने का है मजाग कर रहे हो क्या तुमसे इसके पैसे थोड़ी लूँगा उस्ताद के लिए जो है जाओ जाओ ले जाओ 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 उठाले इसमे क्या है बाद में देखना उस्ताद पहले ये काओ अडर टार उसर ब्लाखे थिरया जाओ जाओ तर्बूज हमारे हमाले कर दो लगता है अभी तर्बूज नहीं लड्डू खाने का टाइम है गुस्सा मत हो पहलवान तुम्हारी बार और प्यारी हम ठीक कर देंगे वह नहीं हृृ। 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 म little मेरे लिए अब तो हमारे उस्ताद चल्दी अच्छे होने वाले हैं चलो कालिया उस्ताद के लिए एक और कैट्वेल सुन गिफ्ट लेकर आते हैं भीम भीम जग्गु क्या हुआ तुम्हें इतनी जल्दी में क्यों हो तुम्हारे पास ही आ रहा था में राजु और कालिया क्या हुआ राजु और कालिया को कोई खत्रा तो नहीं हां यहीं समझ लो एक दूसरे के लिए खत्रा अरे जग्गु पहेलिया मत बुझाओ साफ साफ कहोना क्या हुआ राजु जाने दू कालिया तुम्हें छेड रहा है कालिया मैं जरूर अपने पिताजी की तरह बहुत बड़ा सिपाई बनूगा तुमसे कई बहतर क्या कहा तुमने मुझसे बहतर सिपाई बनोगे खुद को देखा है कभी इत्तोस हो तो है पहले अपने आपको देखो तुम मोटा शरीर मोटा दिमाग कैसे बनोगे बहतर सिपाई दिमाग का लड़ाई में क्या कम वहां तो ताकत का जोर चलता है ले अभी तुझे दिखाता हूँ भलू भलू तो तयार कालिया है डर तो नहीं लग रहा राजो डर पोग धोलू वलू है मैं नहीं तुम सब देखना आज रात के बाद सब कालिया को धोलगपुर का हीरो कहेंगे हीरो हुँँँँँट बचा कितना बुरा सपना था लेकिन मैं घर कैसे पोँचा मैं लाया तुम्हें कौन उस्ताद उस्ताद बीर बीर वो पेड का भूत मैं भूत नहीं हूँ कालिया मैं मैं बेताल हूँ कालिया का बेताल लेकिन बेताल तुम्हें कालिया कैसे मिला उस जंगल के पेड़ पर मुझे कोई चिपकु बेताल बेताल नहीं चाहिए लेकिन पेटाल, तुम उस पुराने पेड़ पर कैसे पहुँचे? सालों पहले. मुझे उस पुराने पेड़ में कैद कर दिया था. कल रात कालिया आया. और मुझे खाना खिलाया, और मुझे उस पेड़ से आजाद कर दिया. भीम, कुछ करो. भीम, इसकी चाबी उसी जादूगर के पास है. वही ये ताला खोल सकता है. चलो भीम, जल्ली चलो. बेताल, क्या तुम्हें पता है ये जादूगर कहां है? भीम, तुम्हें पिर? भीम, तुम्हें पिर? पीप! पेरा जादू अब कंजोर नहीं! येर ले! तैयरदोस्तो. रुको भीम अलविदा बाई वेतार ताटा दोस्त कितना बढ़िया है पुर्णी मा का चांद हाँ मन करता है चांद तारों को देता ही रम चांद के साथ हमेशा तारे होते हैं ऐसा लगता है वो भी हमारी तरह बहुत अच्छे दोस्त हैं कितना अच्छा होता हमारी तरह चांद का भी जुड़वा होता हाँ फिर दो दो चांद दिखने को मिलते अकल के दुश्मनों मैं सोच रहा था चांद की तरह तुम भी सिर्फ एक होते धोलू या भोलू तो मेरी परेशानी आधी होती आधी तुम्हें चान देखके भूलू भूलू का खयाल आया क्या थीक है इतना भी क्या हसना इस बात पे तुम्हार रोस चान देखते हो और मैं इन दो चछुन्दरों को उस्ताद आधी परेशानी क्यों हम आपकी पूरी परेशानी दूर करेंगे आज से हम आपको चोड़के भीम को अपना अस्ताद मानेंगे चुप रहो खाली खोपड़ी वालो मैं ही तुम्हारा उस्ताद हूँ क्यूंकि मैं ठो लगपुर का southern loch को-दंधर पहलवान नहीं उसंदर मोटा को क्या खु economically कर रहे है को मच्छर के छचरओ तुम दो लगने लगा कि तुम टौलखपूर के सब दंधर पहलवानों नहीं भी यही रहता है शुछ औल गे यह तो क्या हुआ तो क्या हुआ एक बार भी बीन से जीत नहीं पाए सिर्फ ढोलू-भोलू के उपर रोप जमाते रहते हो दम है तो जीत कर दिखाओ राजू रहने दोना कितनी खुबसूरत शाम है चांद तारों के नीचे मज़ेदार खाना खाएंगे और कोई ज़रूरत नहीं पहले चुनोती फिर मेरी जीत के खुशी में खाएंगे ठीक है तुम्हारी पसंद की कोई भी चुनोती बोलो भीम से जीत नहीं पाओगे रसाकसी खेलेंगे क्या बोलते हो भीम रसाकसी ठीक है मनजूर है कालिया लकीर के इस पार तुम्हारा मैदान और उस पार भीम का मैदान अब तुम दोनों रसी को अपनी तरफ खीचोगे और जो भी लकीर को पार कर दूसरे के मैदान में चला जाता है वो हार गया तैयार हार्यार हार्यार हार। हार्यार की चोप चाला अब चाला बाद कीचोप उसद हमसे नहींउष्रा पमें हमक्डोग उस्ताद तो तैय हो गया ही हमारा उस्ताद है मैं फिर से हार गया मेरे चेले भी मुझे छोड़कर चले गए अब मैं ढोलग पुर छोड़कर चला जाओंगा कालिया खेल में तो हार जीत होती ही रहती है मायूस मत हो नई तुम्हें एक बार भी मुझे से नहीं हारे कम से कम मेरा दिल रखने के लिए भी नहीं रो बात कालिया बोलो हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं कुछ भी नए अभी मौका है मां रो ठीक है मेरे पास वो होना चाहिए जो किसी की पास नहीं हां मुझे मुझे चांद चाहिए चांद कैसे बिलेगा कालिया प्रोलकपुर छोड़ने से पहले अपनी अकल छोड़ दी क्या मुझे चांद चाहिए वरना मैं चला जाओंगा ये तो बहुत आसान है मैं दिखाती हूं कैसे चोकोस मूटसेट स्टार्स चोकोस मूटसेट स्टार्स अपना हाथ आगे करो कालिया अब देको अब तुम्हारे पास चांद है जो हम में से किसी के पास नहीं पर चांद मेरा है मेरा मेरा चांद को तुम्हारे पास नहीं रहना है कालिया जोर लगा के है शाह भी जगू और जोसे हमें जीत कर ही रहना है उसके बारे में शायद हमें उतना घबराने की जरुवत नहीं है और दम लगाओ छचंदरो हम तो आगे ही नहीं बढ़ रहें बढ़ेगा तो तब ना जब हमारे चंपू पानी तक पहुचेंगे लो पहुच गए चंपू पानी में अब चलो दम लगाओ दूदी के छिलको दौड कहां तक चलेगी भीम तूटे पुल के पास चुटकी एक जंडा लेकर खड़ी है वहीं दौड खत्म होता है भीम आगे एक बड़ा पत्थर है ठीक है नाव को दाई तरफ गुमाओ अब तो वह गय काम से गीरोगीरी करके नाव को बचा लिया अगर जीत नहीं पाओगे बच्चु तुम्हारे दो निखट्टू दोस्तों को मैं चुटकी में हरा दूंगा रे रुक जा अरे बेवकुफो चप्पू और तेज़ चलाओ मैं समझी नहीं पा रहा कि हमारी नाव इनके आगे कैसे आ गई जग्गू राजू हिम्मत बथारो तुम कर सकते हो ओ जीत के रेखा तो ज्यादा दूर नहीं और विजेता है भीम राजू और जग्दू भीम तुमने कर दिखाया तुम दुनिया के सबसे बड़िया दोस्त हो तुम्हारा जन दिन कुछ दिनों में ही है ना देखना इस बार हम सब मिलकर तुम्हारे लिए कुछ खास करेंगे हां कुछ शानदार सा एकदम हटके उस्ताद की मार खाने से भी इतने बुरी हालत नहीं होती जितना आज चप्पु चला कर हुई है अचानक बहुत ज्यादा कसरत करोगे तो यही होता है ठोस थोड़ा थोड़ा करके अभ्यास करोगे तो क्या पता एक दिन तुम दोनों कालिया से भी ज्यादा ताकतवर बन जाओ ज्यादा सपने मत देखो छचुन्दरों क्या मस्त पिडाई के उसकी तुमने भीम राजू समल कर राजू तुम ठीक हो ना मस्त भीम की शक्ती धूम मचाए सामने कोई टिक ना पाए चोटा भीम चोटा भीम दिल का ये रंगी खाने की मशीन लटू का शोकी भीम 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 चोटा भीम चोटा भीम जारों का है यार सबका मददकार आहां सबको बाती ये प्यार भीम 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 चोटा भीम चोटा भीम दुश्मन बचके ना जाए भीम शक्ती है जी दिखाए भीम की शक्ती धूम मचाए सामने कोई टिक ना पाए चोटा भीम चोटा भीम भीम जोटा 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